Very good morning all of you. बच्चों, हमने लास्ट पीरियड में क्या किया था? हाँ, हमने लास्ट पीरियड में द्वादश पाठ विद्याधनम का अभ्यास की बात की थी। हमने पूरा अभ्यास समझा था। जैसे कि आप सब जानते ही हो कि हमारे इस साल के लिए, सिर्फ और सिर्फ इस साल के लिए कुछ लेसन है वो हमने छोड़ दिए हैं, यानी कि हमारे लेसन, हमारे अभ्यासक्रम जो हमारा सिलेबस है उनमें से हमने कुछ लेसन है वो स्किप कर दिए हैं, कुछ हमने छोड़ दिए हैं, यानी कि वो आपको सिलेबस में नहीं आएगा। तो हमने लेसन थर्टीन भी हमने छोड़ दिया है, यानी कि हम हमारा ये जो इस साल का सिलेबस रहेगा, यानी अभ्यासक्रम में आपको लेसन थर्टीन त्रयोदश पाठ नहीं पढ़ना है, आपको उसका अभ्यास नहीं करना है और आपको एग्ज़ाम में भी लेसन थर्टीन नहीं आएगा, यानी त्रयोदश पाठ का आज हम अभ्यास नहीं करेंगे। तो इसके बाद लेसन है चतुर्दश पाठ। तो चतुर्दश पाठ है अनारिकायाः जिज्ञासा, तो उसका हम आज अभ्यास करेंगे। सबसे पहले आप लोग सब अपने हाथ में अपनी पाठ्यपुस्तक ले लीजिए। हाँ, ले ली, वेरी गुड। तो चलो बच्चों, सब सबसे पहले तो आप पेज नंबर सेवेंटी सेवन निकालिए। निकाला? हाँ, तो अब आप लोग अपने हाथ में अपनी पाठ्यपुस्तक रखेंगे ताकि आपको पता चले कि मैं जो समझा रही हूँ वो एक एक लाइन का अनुवाद आप लोग अच्छे से समझ पाओ। तो चलो, आप सबके हाथ में पाठ्यपुस्तक तो होगी ही, आप उनमें देखते जाना। मैं जो जो एक एक शब्द का अनुवाद करके आपको इसका मीनिंग समझाऊंगी तो वो आपको याद रखना है, ठीक है। सबसे पहले तो हम इस लेसन का जो नाम है अनारिकायाः जिज्ञासा, उसका मीनिंग समझेंगे। अनारिकायाः जिज्ञासा का मीनिंग क्या है? तो मैं आपको बता दूं कि ये अनारिका जो है वो एक लड़की का नाम है और अनारिकायाः यानी कि उसका, यहाँ पे सप्तमी विभक्ति लगी हुई है, सॉरी षष्ठी विभक्ति लगी हुई है। तो यहाँ पे इसका मीनिंग है कि अनारिका की जिज्ञासा, यानी कि जिज्ञासा यानी क्या, तो कि जानने की इच्छा। अनारिका जो है उसकी जिज्ञासा क्या है, इस लेसन में, पूरे लेसन में यही बताया है कि ये अनारिका नामक जो लड़की है वो उसकी जिज्ञासा क्या होती है।
वो अंत तक अपने मन में कैसी कैसी जिज्ञासा रखती है, अपने मन में कैसे कैसे सवाल उसको आते हैं और उसका आंसर, उसका उत्तर जो है वो कहीं से उसको नहीं मिल रहा है। तो चलो हम इस लेसन के द्वारा एक सामाजिक विचारधारा एवं दृष्टिकोण के सामने कटाक्ष किया है। सरकारी कार्यवाही के प्रति हमारा कर्तव्य क्या होता है और हम क्या करते हैं। एक सच्चा न्याय के बदले में जो दिखावा है, एक परंपरा है, उसके सामने आज भी हम एक नई सोच नहीं ला पा रहे तो उसके बारे में यहाँ पे कटाक्ष करते हुए हमें समझाया है। चलो एक छोटी सी बच्ची की जिज्ञासा के द्वारा भी शायद किसी के मन में ऐसी जिज्ञासा भी जाग जाए और वो अपनी नई सोच की तरफ आगे कदम बढ़ाए। ऐसे विश्वास के साथ आज हम अभ्यास करेंगे चतुर्दश पाठ अनारिकायाः जिज्ञासा। चलो शुरुआत करते हैं। बालिकायाः अनारिकायाः मनसि सर्वदा महती जिज्ञासा भवति। अतः सा बहून् प्रश्नान् पृच्छति। तस्याः प्रश्नैः सर्वेषां बुद्धिः चक्रवत् भ्रमति। अर्थात यहाँ पे क्या कहा है? तो कि बालिकायाः अनारिकायाः मनसि सर्वदा महती जिज्ञासा भवति। अर्थात बालिकायाः यानी बालिका, यानी जो लड़की है वो छोटी है, अनारिकायाः यानी अनारिका के, मनसी यानी मन में, सर्वदा यानी हमेशा, महती यानी बहुत, जिज्ञासा यानी जिज्ञासा, जानने की इच्छा, भवती यानी होती थी। बालिका अनारिका के मन में हमेशा बहुत सारा कुछ जानने की इच्छा होती थी। समझ में आ गई ये लाइन? बालिकायाः यानी बालिका, अनारिकाया यानी अनारिका, मनसी यानी मन में, सर्वदा यानी हमेशा, महती यानी बहुत, जिज्ञासा यानी जानने की इच्छा, भवती यानी होती थी। बालिका अनारिका के मन में हमेशा बहुत कुछ जानने की इच्छा होती थी। अतः यानी इसीलिए, सा यानी वो, वो यानी कौन? अनारिका। बहु न यानी बहुत सारे, प्रश्नान यानी प्रश्न, क्वेश्चन, पूछती यानी पूछती थी, इसीलिए वो बहुत सारे प्रश्न पूछती थी। अनारिका के मन में बहुत सारा कुछ जानने की इच्छा होती थी, इसीलिए वो क्या करती थी? बहुत सारे प्रश्न पूछती थी। हमें भी कभी कभी समझ में ना आए या तो कुछ जानना हो तो हम क्या करते हैं, बहुत सारे प्रश्न पूछते हैं ना। तो इस तरह हम प्रश्न पूछकर हमारी जिज्ञासा को संतुष्ट कर सकते हैं। यहाँ पे अनारिका भी यही कार्य कर रही है। तस्याः प्रश्ने सर्वेषां बुद्धि चक्रवत भ्रमति। अर्थात यहाँ पे क्या कहा है कि तस्याः यानी उसके, उसके यानी अनारिका के, प्रश्न यानी कि क्वेश्चन, प्रश्न, सर्वेषां यानी सबकी, बुद्धि यानी बुद्धि, चक्रवत यानी चक्र की तरह, जो चक्र होता है ना, पेड़ा होता है ना गाड़ी का, वो चक्रवत यानी चक्र की माफक, भ्रमति यानी घूम जाता था, घूम जाती थी। तस्याः प्रश्न है यानी उसके प्रश्न, सर्वेषाम यानी उसके प्रश्न से सबकी बुद्धि चक्र के माफक घूम जाती थी। चक्र कैसे घूमता है? गोल गोल। वैसे सबकी बुद्धि कैसे घूम जाती है? गोल गोल। तो इस तरह सबके प्रश्न से उसकी सबकी बुद्धि चक्र के माफक घूम जाती थी। यानी उसके प्रश्न इतने कभी कभी गहरे होते थे कि सबके पास उसका आंसर नहीं होता था और वो प्रश्न सुनकर सबकी बुद्धि चक्र की तरह गोल गोल घूमने लगती थी। उसको सामने वाले को पता नहीं चलता था कि अब उसका आंसर वो अनारिका को क्या दे। प्रातः उत्थाय सा अनुभवत यत् तस्याः मनः प्रसन्नः नास्ति। प्रातः यानी सुबह, उत्थाय यानी कि उठकर, सा यानी अनारिका वो खुद, अनुभवत यानी कि अनुभव करना, यत तस्याः यानी उसका, मन यानी मन, प्रसन्न यानी प्रसन्न खुश, नास्ति यानी नहीं है, न प्लस अस्ति यानी नहीं है। प्रातः सुबह उठकर, उठा यानी उठकर, सुबह उठकर उसने अनुभव किया कि, अनुभवत यानी अनुभव किया कि आज उसका मन प्रसन्न नहीं है, आज उसका मन खुश नहीं है। अनारिका सुबह उठती है तब उसने अनुभव करती है कि आज मेरा मन ठीक नहीं है, आज मेरा मन खुश नहीं है। आपको भी कभी कभी ऐसा लगता है ना कि आज मेरा मूड ऑफ है। आप भी अपने फ्रेंड को कभी बोल देते हो कि आज तो मेरा मूड है, मूड ही नहीं है, आज मेरा मूड ऑफ है, तुम अकेले ही चले जाओ, आज मुझे घूमने नहीं चलना है, या तो आज मुझे नाश्ता करने नहीं आना है, आप चले जाओ। तो इस तरह सुबह उठकर अनारिका भी अनुभव करती है, फील करती है कि आज मेरा मूड नहीं है, आज मेरा मन प्रसन्न नहीं है। मनोविनोदाय सा भ्रमितुम गृहात् बहिर् बहिर् अगच्छत, यानी कि मनोविनोदा यानी मन को प्रसन्न करने के लिए, विनोद यानी प्रसन्न करना, मन यानी मनो यानी मन को प्रसन्न करने के लिए, सा यानी वो, भ्रमितुम यानी कि घूमने के लिए, भ्रमितुम यानी घूमने के लिए, गृहात यानी घर से, बहिर् यानी बाहर, अगच्छत यानी कि गई, जाना। मनोविनोदाय सा भ्रमितुम गृहात् बहिर् अगच्छत, मन को प्रसन्न करने के लिए वो घूमने के लिए घर से बाहर गई।
मनोविनोदाय यानी कि मन को प्रसन्न करने के लिए वो घूमने के लिए घर से बाहर गई। भ्रमण काले सा अपश्यत यत मार्गाः सुसज्जिता सन्ति। भ्रमण काले यानी घूमते समय, सा यानी वो वो यानी अनारिका, अपश्यत यानी देखा, यत मार्गाः सुसज्जिता यानी कि मार्गा यानी कि रास्ते, सुसज्जिता यानी सजे धजे, साफ सुथरे, संति यानी है। वो घूमने घूमते समय, भ्रमण काले यानी घूमते समय उसने देखा कि आज तो रास्ते हैं वो सजे धजे है, साफ सुथरे है, आज सब जगह सफाई हो गई है, बहुत सारे सजे धजे हुए। सा चिंत्यति, सा यानी वो, चिंत्यति यानी सोचना, उसने सोचा, किमर्थम यह सज्जा, किमर्थ यानी क्यों, इयम यानी सज्जा, इयम यानी ये, सज्जा यानी कि सजे है, ये ऐसे क्यों सजे धजे है, आज रास्ते ऐसे क्यों साफ सुथरे है, ऐसे क्यों सजे धजे है। सा अस्मरत, सा यानी वो यानी कि अनारिका को, अस्मरत यानी याद आया, उसको याद आया कि यत अद्य तु मंत्री आगमिष्यति, उसको याद आया कि अद्य यानी आज, मंत्री यानी मंत्री, आगमिष्यति यानी आने वाले हैं। उसको याद आ जाता है कि आज तो मंत्री आने वाले हैं। हम भी देखते हैं कि जब कोई सरकारी कर्मचारी यानी कि बहुत बड़े ओहदे पर बैठने वाला प्रधानमंत्री, मंत्री या तो कोई शिक्षणाधिकारी, ऐसे कोई बड़े जब हमारे आसपास गांव में आने वाले हो या तो कोई जगह पर आने वाले हो, किसी की मुलाकात लेने के लिए विजिट में आने वाले हो, तो हम क्या कर देते हैं, उस जगह को सजे धजे यानी कि सजा देते हैं, साफ सुथरा कर देते हैं, एकदम क्लीन कर देते हैं ना। तो इस तरह यहाँ पे भी ये रास्ते सजे धजे हैं यानी कि साफ सुथरे कर दिए हैं, क्योंकि आज तो मंत्री आने वाले थे। इति अद्य तु मंत्री आगमिष्यति, अद्य यानी आज तो मंत्री आने वाले हैं, वो अनारिका को याद आ जाता है। स अत्र किमर्थ आगमिष्यति इति विषये तस्याः जिज्ञासा प्रारब्धः। स यानी वो, वो यानी कि मंत्री, स अत्र, अत्र यानी यहाँ पे, किमर्थम यानी क्यों, आगमिष्यति यानी आने वाले हैं, वो यहाँ पे क्यों आने वाले हैं, इति विषय यानी इस विषय के बारे में तस्याः जिज्ञासा प्रारब्धः, प्रारब्धा यानी शुरू हो जाती है, इस विषय में उसकी जिज्ञासा शुरू हो जाती है। अब इसको ये प्रश्न है कि वो यहाँ पे क्यों आ रहे हैं, मंत्री तो आ रहे हैं वो उसको पता चल गया, पर यहाँ पे ये क्यों आ रहे हैं मंत्री, इस विषय के बारे में उसकी जिज्ञासा शुरू हो जाती है।
गृहम आगत्य सा पितरम अपुच्छत। गृहम यानी घर में, आगत्य यानी आकर, सा यानी वो वो यानी कि अनारिका, पितरम यानी पिताजी से, अपुच्छत यानी पूछा। वो घर आ जाती है, वो घूमने गई थी ना तो अब घूमने से घूम कर वो घर पे आते हैं। तो घर पे आकर वो अपने पिताजी है उससे पूछती है, अपुच्छत यानी पूछना, पूछती है मन पितः मंत्री किमर्थ आगच्छति? अरे पिताजी मंत्री क्यों आ रहे हैं? आगच्छति यानी आना। अरे पिताजी, पितः यानी पिताजी, मंत्री यानी मंत्री, किमर्थ यानी क्यों, आगच्छति यानी आने वाले हैं। अरे पिताजी मंत्री क्यों आने वाले हैं, क्यों आ रहे हैं? पिता अवदत, पिताजी ने कहा, पुत्री नद्याः उपरि नवीन सेतु निर्मितः। पिताजी अवदत यानी कि पिता, अवदत यानी पिताजी बोले, अवदत यानी बोलना, पिताजी बोले, पुत्री अरे बेटी, नद्याः यानी कि नदी, ऊपरी यानी ऊपर, नदी के ऊपर जो नवीन यानी कि नया, सेतु यानी पुल, निर्मित यानी बना है। पुत्री नदी के ऊपर जो नया पुल बना है ना, तस्य उद्घाटनार्थ मंत्री आगच्छति। तस्या यानी कि उसका, तस्य यानी उसका, उद्घाटनार्थ यानी उद्घाटन करने के लिए, शुभारंभ करने के लिए मंत्री आगच्छति, उसके लिए उसका उद्घाटन करने के लिए मंत्री आ रहे हैं। तो इस प्रकार यहाँ पे पिताजी है वो अनारिका को कहते हैं कि वो जो हमारा अभी नदी के ऊपर नया पुल बना है उसका उद्घाटन उद्घाटन करने के लिए मंत्री आ रहे हैं। तो यहाँ पे आज हमारे इस पीरियड में हम ये लेसन का अभ्यास यहाँ तक ही समझेंगे। नेक्स्ट पीरियड में इस लेसन का अभ्यास आगे का समझेंगे। बहुत अच्छा पाठ है ये, इसके द्वारा हम कुछ प्रेरणा भी ले पाएंगे। तो चलो आज इस लेसन, आज इस पीरियड का हम होमवर्क नोट कर होमवर्क नोट कर ले। तो आज हम इस पीरियड का होमवर्क है, इस लेसन जो है चतुर्दश पाठ, उसके जो शब्दार्थ है वो आपको संस्कृत के सी डब्ल्यू में लिख देने हैं। तो सब लोगों को संस्कृत की सी डब्ल्यू कंप्लीट रखनी है। जिस दिन का होमवर्क मिलता है उसी दिन आपको होमवर्क कर लेना है और उसकी फ़ोटो मुझे सेंड करनी है। अगर आपकी फ़ोटो आती है तो ही आपकी प्रेजेंट होती है, ये आप सबको पता है। इसीलिए आप लोगों को सबको होमवर्क करके सी डब्ल्यू में ये शब्दार्थ लिखकर उसकी फ़ोटो मुझे सेंड कर देनी है। नेक्स्ट ईयर में ये लेसन का आगे का अभ्यास हम करेंगे और इसका अभ्यास जो है वो करके इसके बाद इसकी एक्सरसाइज भी हम देखेंगे। तो तो आप लोगों को सबको जल्दी से आपका होमवर्क कर लेना है। Thank you.